पदम परान के उत्तर खंड में सनकादी द्वरा शिरिमत भागवत की महिमा का वर्णन तथा कथा रास से पुष्ट होकर भक्ती ज्ञान और विराग्य का प्रकट होना नारजी बोले ग्यान योग के विशेशग्य महा कमाउँ अब मैं भक्ती ग्यान और विराग्य की स्थाफना करने के लिए शिरिशुक देव जी के कहेवे शिरिमत भागवत शास्तर की कथा द्वारा यतन पूरा कुज्जर ग्यान यग्य करूंगा यह यग्य मुझे कहा करना चाहिए इसके लिए कोई स्थान बताइए आप लोग विदो के पारंगत विद्वान हैं इसलिए मुझे शुक शास्तर अर्थात शिरिमत भागवत की महिमा भी सुनाईए और ये भी बताईए कि शुरिमत भागवत की कथा कितने दिनों में सुननी चाहिए और उसके सुनने के लिए कौन सी विद्वी है शुरी सुनक आदी ने कहा नारज जी आप विनई और विवेकी हैं सुनिए हम आपको पूछी हुई सबी बाते बताते हैं हरी दवार के समीप एक अनंद नाम का घाट है वहां नेकोर रिशी महिच्शी रहते हैं तथा देटार सिद्ध लोग भी उनका सेमन करते हैं नाना परकार के वरिक्ष और लताउं से वह स्थान व्यापत है वहां नूतन एम कोमल बालू बिची हुई है वे घाट बड़ा ही सुनम में और एकान परदेश में है सर्न में कमल उसकी शोबा बढ़ाया करते हैं उसके आस पास रहने वाले जीवों के मन में वैर का भाव नहीं ठेहरने पाता वहां अधिक समारों के बिना ही आपको ग्यान ये गिकान स्थान करना चाहिए उस थान पर जो कथा होगी उसे बड़ा अपूरो रास मिलेगा भक्ती वी निर्बल एम जराजीरन श्रीर वाले अपने दोनों पुत्रों को आगे करके वहीं आ जाएगी क्योंकि जहां शिर्मत भागवत की कथा होती है वहां ये भक्ती आदिस्वता पहुंच जाते है वहां कानों में कथा का शब्द पढ़ने से तीनों ही तरण हो जाएंगे ऐसा के कदेव रिशी नारजी के साथ सनकादिवी भागवत कथा रुपी अमरत का पान करने के लिए शीक्री हरीद्वार में गंगाजी के तड़ पर आगे जिसमे में महा तड़ पहुंचे भू लोग देव लोग तथा भ्रह्म लोग में सब जगा इस कथा का शोर हो गया रसिक भक्त शिर्मत भागवत अमरत का पान करने के लिए महा सब से पहले दोड़ दोड़ कराने लगे भ्रेगू, वशिष्ट, चयवन, गोतम, मेधादिथी, देवल, देवराद, परशूराम, विश्वामित्र शाकल, मारकंडे, दत्तात्रे, पिपलाद, योगेश्वर, व्यास और प्राशर शिरिमन, छायाशुक, जाजली और जन्नु आदि सभी परधान मुनि गन अपने पुत्र, मित्र और इस्तियों को साथ लिए बड़े प्रेम से वहाँ पर आए इसके सिवा, वेद, वेदान्त, मंत्र, तंत्र, सत्र, पुरान और च्छियों शाश्त्र भी वहाँ मूर्ति मान होकर उपस्तित हुए सभी कथा सुनने के लिए चले आए जो लोग अपने को बड़ा मानने के कारण संकोच वशवाण नहीं उपस्तित हुए थे उन्हें महिशी भ्रिगु समझा बजा कर ले आए तरंतर कथा सुनने के लिए दीक्षा ग्रहन कर लेने पर शिर्किष्ट प्रायन स्रनकादी नारज जी के लिए दिये हुए उत्तम आसन पर बिराजमान हुए उस समें सभी शुरुताओं ने उनको मस्तक जुकाया शुरुताओं में वैशिनव, विरक्त, सन्यासी और ब्रह्मचारी ये सब से आगे बैठे और उनके भी आगे देव रिशी नारज जी बिराजमान हुए एक और रिशी बैठे थे और दूसरी और देवताओं विद और अपने शिदों का अलग आसन था एक और तीथ बिराजमान हुए और दूसरी और इस्त्रिया उसमें सब और जेजेकार नमशकार और शंको का शब्द होने लगा अबीर गुलाल आदी चूरन खील और फूलों की खूब वर्शा हुए कितने ही दिवेश और विमानों पर बैठ कर वहां उपस्तित हुए इस सब लोगों पर कल्प वरेश के भूलों की वर्शा करने लगे। इस प्रकार जब पूजा समाप्त होई और सब लोग एकागरची तोकर बैठ के तब सनकादी मुनी महात्मा नारद को शिरिमत भागवत का महात्म स्पस्ट करके बतलाने लगे। शिरि सनकादी ने कहां नारद जी अब हम आपसे इस भागवत शास्त्र की महिमा का वर्ण करते हैं। इसके सुनने मात्र से ही मुक्ती हाथ लग जाती है। शिर्मत भागवत की कता का सदा ही सेवन करना चाहिए। सदा ही सेवन करना चाहिए इसके शिर्मन मातर से मुक्ती रत्न की प्राप्ती हो जाती है यह गरंत 18,000 शिलोकों का है इसे 12 सकंद है यह राजा पृषित और श्री शुक्द मुनी का समवाद रूप है हम इस शिर्मत भागवत को सुनाते ही आप ध्यान दे कर सुने जीव तबीता का ज्यानवश इस संसार चक्र में भटकता है जब तक कि शन भर के लिए भी यह शिर्मत भागवत का था उसके कानों में नहीं बढ़ती बहुत सी शाष्त्रों प्राणों के सुनने से क्याला इससे तो भ्रम ही बढ़ता है भागवत शाष्त्र केला ही मोक्ष देने के लिए गरज रहा है जिस घर में प्रती दिन शिर्मत भागवत की कता होती है वे घर तीर्थ सवरूप हो जाता है जो लोग उसमें निमास करते हैं उनके पापों का नाश कर देता है सहस्त्रों अश्यमेग और सेंक्डों वाज पे यग्यभी इस शिर्मत भागवत की कता का सोलवा अंच भी नहीं हो सकते तपधनो मनुश्य जब तक शिर्मत भागवत कता का भली भाती श्रमन नहीं करते तबी तक उनके शिर्में पाप ठैर सकते हैं गंगा गया काशी पुषकर और प्रयाग ये शिर्मत भागवत कता के फल की बराबरी नहीं कर सकते ओमकार गायत्री मन्त प्रोशोक्त रिक साम और यजु ये तीनोवेद शिर्मत भागवत ओम नवभगत वास्ति आई ये द्वादिशाक्षर मन्त्र बारा मूर्टियों वाले सूर्य परयाग समस्तर सरूप काल भ्रामन अगनीहोत्र गउ तवादशितिथी तुल्सी वसंत और भगवान पुरशोत्तम इन सब में विद्वान पुरुष वस्ता कोई अंतर नहीं मानते जो मनुष्य प्रती दिन शिर्मत भागवत शास्त्र का अर्थ सहित पाठ करता है उसके क्रोड़ों जन्मों के किये हुए पाप नाश हो जाते हैं इसमें तनिक वी संदे नहीं ह जो नित्य प्रती शिर्मत भागवत के आदेयां चुथोई शिलोक का भी पाठ करता है उसे रास रश में गिग्यों का फल पराब्त होता है निप्ते शिर्मत भागवत का पाट करना, शिरी हरी का ध्यान करना, तुलसी के पुदे को सीचना और गंगों की सेवा करना ये चारो एक समान है जो पुरुष अंतकाल में शिर्मत भागवत का वाक के सुन लिता है, उस पर प्रसन्न होकर भगवान को बिंद उसे अपना बेकुंट धाम तक देडारती हैं जो मानव इसे सुने के सिंगाशन पर रखकर शिरी विश्नु भक्त को दान करता है, उसे निश्चे ही भगवान शिरी किश्का सा युज्य प्राप्त होता है जिस दोस्ट ने अपने जनम से लेकर समस्त जीवन में चित को एकाग्र करके, कभी शिरीमत भागवत कथा अमरत का थोड़ा सा भी रस्वादन नहीं किया, उसने अपना सारा जनम चंडाल और गदे के समान विर्थि गवा दिया वे तो माता को प्रसव की प्रीडा पुचाने के लिए ही उत्पन हुआ था ये कितने खिद की बात है, जिसने इस शुक शास्त्र के थोड़े से भी वचन नहीं सुने वे पाबात्मा जीते जीवी मुड़ते के ही समान है वे इस प्रिथि का भार रूप है, मनुश्य होकर भी पशु के ही तुल्य है, उसे धिकार है इस परकार उसके विश्य में सर के परधान परमदान देवता कहा करते हैं संसार में शिर्मत भागवत की कथा परम दुल्लब है जब क्रोडों जन्मों के पुन्यों का उदे होता है, तब ही इसकी प्राप्ती होती है इसलिए योगनिली बुद्धिमान नारज्जी शिर्मत भागवत का यतनपूरक श्रमन करना चाहिए इसके लिए दिनों का कोई नियम नहीं है साथ ही इसका सुनना उत्तम माना गया है सत्य भाषन और ब्रह्म चेरे का पालन करतेवे सिदा ही इसको सुनना उत्तम है किंटु कालियोग में ऐसा होना बहुत ही कठिन है इसलिए इसके विशे में श्री शुक्देवजी के आदेश के अंसा ये विशेश विधी जान लेनी चाहिए मन के असेयम, रोगों के आकरमन, मुनश्यों की आयू के हरास और कलियों के अनेक दोशों के संभावना के कारण एक सब्ता में ही भागवत के श्रवन का नियम किया गया है कार्योग में अधेक दिनों तक मन की वृत्यों पर काबू रखना नियमों का पालन करना और विधी पूरवग दीशाग रहन करना बहुत कठीन है इस दिए इस समें सब्ता श्रवन का विधान है परते दिन श्रध्धा पूरुअ श्रिमद भागवत को आदी से अंठ तक सुनने का जो फल है वही श्री शुक देवी ने सब्ता श्रवन में भी बताया है तपस्या योकर समादी से भी जिस फल के प्राफ्ति संबव है वे सब शिरिमत भागवत का सबता श्रवन करने से अनायासि मिल जाता है सबता श्रवन यग्य से भी बढ़कर अपने महत्व की घोशना करता है वरत से भी अधिक होने का दावा करता है तपस्या से भी श्रेष्ट होने की गर्जना करता है और तीर सेतोवे सदा बढ़कर है ही, इतना ही नहीं सबताश्रवन योग से भी बढ़कर है, ध्यान और ग्यान से भी बढ़ा चड़ा है कहां तक उसकी विशिष्टा का बर्नन करे, अरे वे तो सब से बढ़ चड़कर है शोनक जी ने पूचा सुच जी, ये तो आपने बड़े अच्चेरे की बात पताई, माना कि ये शिर्मत भागवत प्रान योग विता भ्रमा जी के भी आदिकारन भगवान पुर्शुक्तम का निरूपन करने माला है प्रन्तु ये इस युग में ग्यान और सादनों का तिसकार करके, उन से भी बढ़कर कल्यान का सादक कैसे हो गया तो सुच जी ने का शोनक जी, जब भगवान चिर्किष्ट इस धना धाम को छोड़कर, अपने प्रम धाम को बढ़ारने के लिए अग्जट हुए उसमें उधावजी ने उनके मुक से एका दस कंद में वरनित ग्यान का उपदेश सुनकर उन से इस प्रकार कहा, उधावजी बोले गुविंद, अब आप तो अपने भगतों का कारे सिद्ध करके परम धाम को बढ़ारना चाते हैं, किन्तु मेरे मन में एक बहुत बड़े उसे सुनकर आप मुझे सुखी कीजिए, देखिए ये भ्यंकर करी का, आया ही चाता है, अब फिर संसार में दुष्ट लोग उत्पन होंगे, उनके संसर्क से सादो पुर्श भी उग्रस बाव हो जाएंगे, उस समें उनके भार से दबी हुई, ये गोर उपनी भूमी किस क शरन में जाएगी, कमलनें, मुझे तो आपके सिवा दूसरा कोई इसका रक्षक नहीं दिखाई देता, इसलिए भक्त वसल, आप सादो पुर्श बद्या करके यहां से मत जाएए, निराकार एमचिन में होते भी अपड़े भक्तों के लिए ही ये सगुन रोग धारन किया ह आप वे ही भक्त आपके वियोग में इस प्रिथी पर कैसे रह सकेंगे, निर्गुन की उपासना में तो बहुत कठिनाई है, अतवे उनसे हो नहीं सकती, इसलिए मेरे कथन पर कुछ विचार कीजिए, तसो जी कहते हैं, परभाश शेत्र के उधाव जी के ये वचन सुनकर शिरी हरी ने सोचा, भक्तों के अवलंब के लिए इस से मुझे क्या करना चाहिए, इस प्रकार विचार करके भवान जी ने अपना संपूरन तेज शिरिमत भागवत में स्तापित कर दिया, वे अंतरधान होकर शिरिमत भगवत रुपी समुद्र में परविश कर गे, इसलि पापो का नाश कर देती है, इसी से इसका 17 रमन सबसे बढ़कर माना गया है, कालियोग में अन्य सब सादनों को छोड़कर इसी को परधान धरम बताया गया है, दुख, दृद्दरता, दृभाग्य और पापो को धो डालने के लिए तिथा काम और कृत को काबू में करने के लिए कली कान में यही परधान धरम कहा गया है, अन्य था भगवान विश्णों की माया से पिंड़ छोड़ाना देवताओं के लिए भी कठिन है, फिर मनुश्यतों से छोड़ी कैसे सकते हैं, अताय इससे छुटकारा पाने के लिए भी 17 रमन का विधान किया गया है, शोनक सुनिए, प्रेम रूपा भक्ती तरुन वस्था को प्राप्त होए अपने दोनों पुत्रों के साथ लेकर सैसा महा पर प्रगट होगी, उस समय उनके मुक्सिश श्री कृष्ण गोबिंद हरे मुरारे हेनाथ नारायन वासुदे, आधि भगवन नामों का बारंबार उचार हो रहा था, उस समाज में बैठे हुए श्रुताओं ने जब श्रीमत भागवत के अर्थभूत बगवान के गले के हार एम मनोहर वेश वाले भक्ती देवी को वहाँ उपस्ति देखा तो वे मन ही मन तर्क करने लगे, ये मुनियों के बीच में कैसे आ गई, इनका यहां किस प्रकार प्रवेश हुआ, तब सनकादी ने कहा, इस समय ये भक्ती देवी यहां कथा के अर्थ से ही प्रगट हुई है, उनके ये बचन सुनकर, भक्ती ने पुत्रो सहीत अच्यंत बनीत होकर सनत कुमार जी से कहा मान भाव, मैं कलियोग में नस्ट प्राया होगी थी, कि त तो आपने भागवत कथा रोग अमरत से सीच कर, आज फिर मुझे पुस्ट कर दिया, अब आप लोग बताइए मैं यहां कहा रहूं, तब ब्रह्मकुमार सनकादी रिश्यों ने कहा, भक्ती भक्तों के हिद्दे में भगवान गविंद के सुन्दर रोग की स्ठापना करने वाली है, वे नन्य प्रेम पर दान करने वाली तिता संसार रोग को हर लेने वाली है, तो महीं भक्ती हो, अते धेरे धार्म करके नित्यन अंतर भक्तों के हिद्दे मंदर में निवास करो, वहां ये कालियों के दोस्त सारे संसार पर प्रभाव डालने में समर्थ होकर भी, तुमारी और आँख उठा कर नहीं दे सकते। इस परकार उनकी आज्या पाते ही भक्ती देवी भगवत भक्तों के हिर्दे मंदर में बिराजमान हो गई। शोनकदी जिनके हिर्दे में एक मात्र श्रीहरी की भक्ती का ही निवास है। वे मनुष्य सारे संसार में निर्दन होने पर भी धन्ने हैं क्योंकि इस भक्ती की दोरी से बांद कर शाक्षात भगवान भी अपने धाम को छोड़ कर सर्थान के हिर्दे में बास जाते हैं। भूलोक में ये श्रीवत भागवत शाक्षात पर ब्रह्म का रूप है। हम इसकी महिमा का आज तुम से कहां तक बखान करें। इसका आश्रे लेकर पाठ करने पर इसके वक्ता और शुरुता दोनों ही भवान शिर्किष्ट की समता प्राप्त कर लेते हैं। अधर इसको छोड़ कर अन्य धर्मों का क्या प्रियोजन है। सूर्जी कहते ही शुनक जी तंतर अपने भक्तों के हिद्दे में अलोकिक भक्ती का प्रादर भाव हुआ देखकर भक्त वस्तल भगवान शिर्किष्ट अपना धाम छोड़ कर वहां पर पधा रही। उनके गले में वन माला शुबा पा रही थी शिरिवी ग्रे नूतन मेक किस्मान श्याम वरन था। उस पर पितामबर शिशो भी थो रहा था। भगवान जी की वैच्छांकी चित को चुराए लेती थी। उनका कठी परदेश करधनी की लड़ियों से लंकृता। मस्तक पर मुकट और कानों में कुंडल शुबा पा रही थे। बांकी अदा से खड़े होने के कानों में बड़े मनोहर परतीत होते थे। वक्स्थल पर सुन्दर कोस्त मणी दमक रही थी। सारा शिरियंग हरी चंदन से चत्चित था। करोडो काम देवों की रूब माधरी उन पर निचावर हो रही थी। इस परकार वे परम अनंद, चिन्न, मुर्ति, परम, मधुर, मुर्ली, धार, शिरी किष्ण अपने भक्तों के निरहिद्धे में प्रगट हुए। वेकुंट अर्थाद गव लोक में निमास करने वाले जो उधवारी वैशनों हैं वेवी वेकता सुनने के लिए गुप्त रुप से महाँ पर उपस्तित थे। भवान जी के पधारते ही महाँ चारों और सिज्जय जैकार की ध्वनी होने लगी। उसे भक्ती रास का आलोकिक परवाब बैचला अबीर और गुलाल के साथ ही पूलों की वर्शा होने लगी। बारम बार शंक ध्वनी होती रहती थी। उस समा में जितने लोग भी राजमान थे उन्हें अपने दे गे और आतमा तक की सुद्ध बुद्ध भूल गी थी। उनकी यत्तिन मेटा की वस्ता देख देवरिशी नारजी इस परकार कहने लगे। नारजी बोले मनीश रो आज मैंने सब्ता श्रवन की ये बड़ी आलोकिक महिमा देखी है। आजिये कि इस कथा में सब्ता यग्य से संसार में कौन-कौन लोग शुद्ध होते हैं। मुनी वारत आप लोग बड़े द्यालू हैं। आप लोगों ने लोग हित्त का विज्जार करके ये बिलकुल निराला मार्ग निकाला है। तो सनकादी ने कहा धेवरिशी जो लोग सदाही भांती-भांती के पाप करते हैं। दुराचार में प्रवित रहते हैं और शाष्त्र विद्ध मार्गोष में चलते हैं। तथा जो क्रोध अगनी से जलने वाले कुटिल और कामी हैं। वे सभी कली काल में सप्ता यग्गे से फित्त्र हो जाते हैं। जो सत्य से हीन हैं, पिता माता के निंदा करने वाले हैं, तृष्णा से व्याकुल हैं, आश्रम धर्म से दहित हैं, धंबी हैं, दूसरों से डा रखने वाले और प्रानियों के हिंसा करने वाले हैं, वेवित काली युग में सब्ता यग्गे से पुत्र हो जाते हैं, जो मद्राबान, भ्रम्हत्या, सनकी चोरी, गुरुपत्नी गमन और विश्वाश घात ये पांच भ्यंकर पाप करने वाले, छल छदम में प्रवेत रहने वाले, क्रूर पिशाचों के लिए निदई, भ्रामनों के धन से पुस्ट होने वाले और व्यभी जा रही हैं, वे भी कल युग में सब्ता युग से पुत्र हो जाते हैं, जो शट हट पुर्वात, मन वानी और शीर के द्वारा सुदा पाप करते रहते हैं, दूसरों के धन से पुस्ट होते हैं, मलिन शीर तता खोटे हिर्दे वाले हैं, वे भी कल युग में सब्ता युग से पुत्र हो जात थे तुम गब अध्रान अधी के तट पर एकुत्तम नगर वसा हुआ था वे सभी वर्नों के लोग अपने अपने धर्मों का पालन करते और सत्त एम सत करम में लगे रहते थी उस नगर में आतम देव नामक एक ब्रहमन रहता था जो समस्त वेदों का वे शग्ड और समार्त सो कर्मों में निशनात था वे ब्रहमन दित्त सूरी की भांती तिजस्सी जान पड़ता था यद्पी वे भिक्षा से ही जीवन निर्वा करता था तो भी लोक में धन्मान समझा जाता था उसकी इस्त्री का नाम धुंदली था में सुंद्री तो थी ही अच्छे कुल में भी उत्मन हुई थी फिर भी सभाव की बड़ी हठी ली थी सदा अपनी ही तेक रखती थी हमेशा दूसरे लोगों की चर्चा किया करती उसमें क्रूरता भी थी तिथा वे प्राया बहुत बगवाद किया करती थी प्रंतु घर का काम काज करने में बड़ी बहादुर थी गंजोस भी कम नहीं थी कलैका तो उसे व्यसन सा हो गया था वे दोनों पती पत्री बड़े प्रेम से रहते थे फिर भी उन्हें कोई संतान नहीं थी इस कारण धान भोग समगरी तथा घर आदी कोई वी वस्तु उन्हें सुकत नही जान पड़ती थी कुछ काल के पस्चात उन्हें संतान प्राप्ती के लिए धर्म का अनुस्थान प्रारंब किया वे दीनों को सदा गव, भूमी, सर्न और वस्तरादी दान करने लगे उन्हें अपने धन का आदावाग धर्म के मारक पर खर्च कर दिया तो भी उन्हें ना के पुत्र हुआ ना पुत्री, इससे भ्रामन को बड़ी चिंता हुई, वे आकुल होट था और एक दिन दुख के करने घर छोड़ कर वन्हें चला गया, वहां दुपेर के समय उसे प्यास लगी, इसलिए वहां एक पोकरे के किनारे गया और वहां चल पीकर बैठ गया, संत पोकरे में चल पीया, ब्रामन ने दिखा वे चल पी चुकी हैं, तो मैं उनके पास किया और चुनों में मस्तक जुगा कर जोर जोर से सांस लिता हुआ, सामने खड़ा हो गया, सन्यासी ने पूछा ब्रामन, तुम रोते क्यों हो, तुमें क्या भारी चिंता अस्ता रही है, तुम शीक्री मुझसे अपने दुख का कारण बताओ, तो ब्रामन ने कहा मुने, मैं अपना दुख क्या कहूं, ये सब मेरे पूर पापों का संचित भल है, मेरे कोई संता नहीं है, इससे मेरे पितर भी दुखी है, मैं मेरे पूर्वत, मेरे दी हुई जलांजली को जब प संतान के दुख से मेरा संसार सुना हो गया है, अते, अब मैं यहां प्रान त्यागने के लिए आया हूँ, संतान ही प्रुष का जीवन धिक्कार के योग्य है, जिस घर में कोई संतान, कोई बाल बच्चे नहीं हूँ, वे घर भी धिक्कार देने योग्य है, नी संतान प्र भागे को कहां तक बताऊं, जिस काई को पालता हूं, वह भी सर्था बन दिया हो जाती है, मैं जिस को रोबता हूं, उस वरिक्ष में भी फल नहीं लगते, इतना ही नहीं, मेरे घर में बाहर से जो फल आता है, वह भी शीकरी सूख जाता है, जब मैं ऐसा भागा और संतान ही नहीं हूं, तो इस जीवन को रखने से क्या लाव है, यो कहकर वे भ्रामन दुख से व्यतितो उठा, और उस सन्यासी बाबा के पास फूट फूट कर रूने लगा, सन्यासी की हिद्दे में बड़ी करना भाराई, वे योगी भी थे, उन्हें ने भ्रामन के लाट में लिख वे विधाता के अक्षरों को पढ़ा, उस सब को जान कर विस्तार पूर कहना आरंब किया, सन्यासी ने कहा ब्रामन सुनो, मैंने इस से में तुमारा प्रारब्ध देखा है, उस से जान पढ़ता है कि साथ जन्वा तक तुमारे कोई संतान किसी परकार नहीं हो सकती, उस संत एक आश्रे लेकर संसार की वाचन त्याग दो, आजी पूर कान में संतान के ही कारण राजा सगर और आंग को दुख भोगना पड़ा था, इसलिए अब तुम कुटंब की आशा छोड़ दो, त्याग में ही सब परकार का सुख है, तो ब्रामन बोले बाबा, विवेक से क्या होगा, मुझे जो जैसे बनें, वैसे पुत्री देजी, नहीं तो मैं शोक से मुर्ची दोकर आपके आगे ही प्रान त्याग दूँगा, पुत्रा दी के सुक से हीन ये सन्यास तो सर्था नीरस ही है, संसानवे पुत्र पोत्रों से बराववा ग्रस्त आश्रम ही सरस है, ब् पुत्र देव ने जिसके पुर्शार्थ को कुशल दिया हो, उसको कुचल दिया हो, ऐसे पुरुष के समान तुम्हे पुत्र से सुक नहीं मिलेगा, फिर भी तुम हाट करते जा रही हो, तुम केवल अपना स्वार्थ ही सूज रहा है, आत्या मैं तुम्हे क्या कहूं, आन पुत्र होगा, तुम्हारे इस्ति को चाहिए कि वे एक वरिस्तक सत्य शोच दिया और दान का नियम पालन करते ही, प्रती दिन एक समय भूजन करें, इससे उसका बालक अज्जन शुद्ध सभावला होगा, ऐसके कर वे योगी महत्मा चलेगे, और ब्रहमन अपने घर कि थी ही, आपनी सकी के आगे रो रोकर इस परकार कहने लगी, अहो, मुझे तो बड़ी भारी चिंता होगी, मैं तो इस फल को नहीं खाऊंगी, सकी इस फल को खाने से गर्ब रहेगा और गर्ब से पेट बढ़ जाएगा, फिर तो खाना पीना कम होगा और इससे मेरी शक्त घट जाएगी, ऐसी दिशा में तुम ही बताओ, घर का काम धंदा कैसे होगा, यदि तेववाश गाम में लूट पड़ जाए, तो घर्ब ने इस तरी भाग कैसे सकेगी, यदि कहीं शुकदेव जी की तरह ये घर्ब 12 मर्शों तक पेट में ही रहे गया, तो इसे बाहर कैस होते समय बड़ी असाय पीडा होती है, मैं सकुमारी इस्तरी भला उसे कैसे जैसकूंगी, घर्बती यवस्ता में जब मेरा शीर भारी हो जाएगा और चल्ले फिल्रे में आलच से लगेगा, उसे मेरी ननदरानी आकर घर का सारा माल मत्ता उड़ा ले जाएगी, और तो और ये सत्य शोचादी का नियम पालन तो मेरे लिए बहुती कठिन दिखाई देता है, जिस इस्तरी के संतान होती है, उसे बच्चों के लान पालन में भी कस्ट भूगना पड़ता है, मैं तो समयती हूँ, बांच अध्वा विद्वा इस्तरीया ही अधिक सुखी होती है, नार खा दिया, एक दिन उसकी बहन अपने आप ही उसके घार आई, तुंद्री ने उसके आगे अपना सारा विरतान सुना कर कहा बहन, मुझे इस वुरत की बड़ी चिंता है, किन्तो संताना होने पर भी मैं पती को क्या उत्तर दूंगी, इस दुख के करन में दिनों दिन बालक मैं तुमको दे दूंगी, तब तक तुम घर्वती इस्त्री की भांती घर में छिपकर मौसे रहो, तुम मेरे पती को धंदे देना, इस से वे अपना बालक तुमें दे देंगे, और लोगों से इस बात का परचार कर देंगे, कि मेरा बच्चा छे मीने का होकर मर किया तुम इस समय प्रिक्षा लेने के लिए ये फल गव को खिला दो तब उस भ्रामनी ने इस्ती सभाव के कारण में सब कुछ वैसे ही किया तंतर समय आने पर उसकी बेहन को बच्चा पैदा हुआ, बच्चे के पिता ने बालक को लाकर एकांत में दुंदरी को दे दिया उसने अपने स्वामी को सूचना दे दी कि मेरे बच्चा पैदा हो गया और कोई किस्ट नहीं हुआ, आतम देव के पुत्र होने से लोगों को बड़ी परसंता हुई ब्रामन ने बालक का जात करम सिसकार करके ब्रामनों को दान दिया उसके दर्वाजे पर गाना बजाना आदी नाना परकार का मांगली कुछ सब होने लगा दुंदरी ने स्वामी से कहा मेरे दूद नहीं है फिर गाएं बहस आदी अन्ने जीवों के दूद से में बालक का पोईशन कैसे करूंगी मेरी बेहन को भी बच्चा हुआ था किन तुवे मर गया है अज़े अब उसी को बुला कर घर में रखिए वही आपके बालक का पालन पोईशन करेगी उसके पती ने पुत्र की जीवन रख्षा के लिए सब कुछ किया माता ने उसका नाम धंदोकारी रख्खा अंतर तीन में ही ने बीतने के बाद ब्रामन की गवो ने भी एक बालक को जिनम दिया जो सर्वांक, संदर, देर्व, निर्मल, एम, सर्ण की सिकांती वाला था उसे देखकर ब्रामन देवता को बड़ी परसंता हुई उसने स्यम ही बालक के सब संसकार किये ये आच्चेरे जनक समाचार सुनकर सब लोगों से देखने के लिए आए और आपस में कहने लगे देखो इसमें आतम देव का कैसा भग्यो देवा है कितने आच्चेरे की बात है कि गाएं के पेट से भी देवता के समान डूप वाला बालक उत्पन हुआ किन्तो देव योग से किसी को भी इस गुप्त रहसे का पता नहीं लगा उस बालक के कान गुप के समान थे ये देखकर आतम देव ने उसका नाम गुकर्न रख दिया कुछ कालवे तीद होने पर विद्धोन बालक जवान होगे उनको गुकर्न तो पंडित और ग्यानी हुआ किन्तो दुन्दुकारी महत्दुस्ट निकला शनार और शुचा चार का तो उनमें नाम भी नहीं था वे भक्ष भक्षन करता, क्रोट से भरा रहता, बुरी-बुरी वस्त्व का संग्रे किया करता था भोजन तो वैस सब के हाथ का कर लिता था चोरी करना, सब लोगों से देश बढ़ाना, दूसरों के घरों में आग लगा देना और खिलाने के बहाने छोटे बच्चों को पकट कर कुवे में डाल देना जियों की हिंसा करने का उसका सभाव हो गया था मैं हमेशा हध्यार लिये रहता और दीन दुखियों ऐहम अंदों को कस्ट बचाया करता था चंडालों के साथ उसने खुब हेल मेल बढ़ा लिया था मैं प्रती दिन हाथ में फंदा लिये कुट्टों की टोली के साथ शिकार के टों में गूमता रहता था उसने वैश्या के कुसंग में पढ़ कर पिता का सारा धन बरबाद कर दिया एक दिन तो माता पिता को खुब पीट कर वे घर के सारे बरतन भांडे उठा ले गया इस परकार धन ही न हो जाने के कारण बिचारा बाप भूट भूट कर रोने लगा मैं बोला इस परकार पुत्रवान बनने से तो अपुत्र रहना ही अच्छा है को पुत्र बड़ा ही दुखता ही होता है अब मैं क्या कहूं? कहां जाऊं? कौन मेरा दुख दूर करेगा? मुझ पर बड़ा भाड़ी कस्ता पुचा है अब तो मैं इस दुख से अपना प्रान त्याग दूँगा इसी समेश ग्यानवान गोकर जी वहां आए और विराग्य का महत दिखलाते हुए अपने पिता को समझाने लगी पिता जी इस संसार में कुछ भी सार नहीं है दुख ही इसका सवरोब है ये जीव को मुँ में डालने वाला है भला यहां कौन किसका पुत्र है और कौन किसका धन जो इनमें असक्त होता है उसे ही राद दिन जलना पड़ता है इंद्रत्रा चक्रवत्ती राजाओं को भी कोई सुख नहीं है सुख तो बस एकांत बासी वे रग्यवान मुनी को ही है संतान की पृती तो जो आपकी ममता है वे महान अज्यान है इसे छोड़ दीजी मौ में फचने से मनुश्य को नरक में जाना पड़ता है औरो की तो बात ही क्या है आपका ये प्रिय शिरीर भी एक ना एक दिन नस्ट हो जाएगा आपको छोड़ कर चल देगा इसलिए आप अभी से सब को छोड़ कर वन में चले जाएए वो कर्ण के बात सुनकर उसके पिता आतम देव वन में जाने के लिए त्यत्थ होकर बोले पितात मुझे वन में रैकर क्या करना चाहिए ये विस्तार को रख बताओ मैं बड़ा शाठ्थ हूँ आप तक करमा सने के बंदन में बंद कर मैं अपांक के भांती इस किराय रुपी अंधेरे कुए में ही पड़ा रहा हूँ द्यानिधी तुम निच्चे ही मेरा उधार करो तो गुकर ने कहा पिताजी हड़ी मास रक्त के पिंडर रोप इस शिरीन में आप मैं पन का अभिमान छोड़ दीजी और इस त्रिपुत्र आदी में भी ये मेरे हैं इस भाव को सदा के लिए त्याग दीजी इस संसार को निरंतर शन भंगर देखिए और एक मातर वे रग रस के रसी को कर भगवान जी के भजन में लग जाईए सदा भगवत जन रूप दिव्य धर्मों का ही आच्रे लीजिए सकाम भाव से किये जाने वाले लोकिक धर्म को छोड़िए सादू पुर्षों की सिवा कीजिए भवोंगों की त्रिष्णा को त्याग दीजिए तो दूसरों के गुन दोशों का विचार करना शिक्र छोड़ का निरंतर भगवत सिवा भगवत कथा के रस का पान कीजिए इस प्रकार पुत्र के कहने से आतम देव साथ वर्ष की वस्ता भी जाने पर घर छोड़ कर स्थिर्चित से वन को चलेगे और महाँ प्रते दिन भगवान शिरी हरी की पर चर्या करते हुए नियम पूरक दिशन सकंद का पाठ करने से उनने भगवान शिरी के शचंद्र को प्राप्त कर लिया पदम प्रान के उत्तर खंड में गोकर्ण जी की भागवत कथा से धंदुकारी का प्रेतियोनी से उत्धार तथा समझ शुरुताओं को परंधाम की प्राप्ती सोजी केते हैं पिता के विरक्त होकर वन में चले जाने के बाद एक दिन धंदुकारी ने अपनी माता को खुब पीता और कहा बता धन कहां रखा आई नहीं तो लातों से तेरी खबर लूँगा उसकी इस बाद से डरकार और पुत्र के उपद्रवा से दुखी योकर उसकी मा रात को कुँए में कूद पड़ी इस से उसकी मृत्यों हो गई इस परकार माता पिता के ना रहने पर गुकरन जी तीथ यात्रा के लिए चाल दिये वे योगनिश्ट थे उनके मन में इस घट्रा के कारण ना कोई दुखता ना कोई सुख क्योंकि उसका ना कोई शत्रू था न मित्र अब दंदुकारी पांच वैश्याओं के साथ घर में रहने लगा उनके पालन पोशन के लिए बहुत समगरी जुटाने के चिंता से उसकी बुद्धी मोहित होगी थी अत्यवे अत्यांत क्रूर तापून करम करने लगा एक दिन उनकुल टाओं ने उससे गेहनों के लिए इच्छा परगट की दंदुकारी तो काम से अंधाव रहा था उसे अपने मृत्यू की भी याद नहीं रहती थी वे गेहने जुटाने के लिए घर से निकल पड़ा और जहां तहां से बहुत सा धन चुराकर पुना अपने घर लोटाया वहां अकर उसने उन वैश्याओं को बहुत से सुन्दर सुन्दर वस्तर और कितने ही आपुशन दिये अधिक धन का संग्रे देखकर रात में उन इस्त्रियों ने विचार किया ये प्रतिय दिन चौरी करने जाता है अधर राजा इसे वश्य पकड़ेंगे फिर साना धन चीन कर निच्चे ही से प्रांध दंड़े भी देगे ऐसी दिशा में इस धन की रक्षा के लिए हमी लोग क्यों ना इसे गुपत रूप से माट डाले इसे माल ये सारा धन लेकर हम कहीं और जगा चल देंगे ऐसा निच्चे करके उन इस्तियों ने धुंदुकारे के सुजाने पर उसे रसियों से कस कर बांदिया और गले में फासी डाल कर उसके प्रांध लेने की चीश्टा करने लगी किन्तु वे तरुन्त नहीं मरा इससे उसको बड़ी चिंता हुई तब उनने जलते हुए अंगारे लाकर उसके मुक पर डाल दिये इससे वे आग की लपटों से पीडी थोकर जट बटाता हुआ मर किया फिर उनने उसकी लाच को गड़े में डाल कर गाड दिया प्राया ऐसी इस्त्रियां बड़ी दुस्साहस वाली होती है इस रहसे का किसी को भी पता नहीं चला लोगों के पूछने पर उन्हें इस्त्रियों ने कह दिया कि हमारे प्रितम धन के लोब से कही दूर चले गए इस वर्ष के भीतरी लोट आएंगी विदान प्रुष को चाहिए कि वे अजसन मार्ग पर चलने वाली दुस्ता इस्त्रियों का विश्वाश नहीं करें जो मूर्ख इनका विश्वाश करता है उसे अवश्शी संक्तों का सामना करना पड़ता है इनकी वानी तो अमरत के समान कामियों के हिद्दे में रस का संचार करती है कि तो हिद्दे छुरे की धार के समान तीका होता है बना इन इस्तियों का कौन प्रिये है इने एक पतियों से सहवास करने वाली एक उल्टाएं धुन्दीकारी का सदा धन लेकर चंपत होगी और धुन्दुकारी अपने कुकरम की कारण बहुत बड़ा प्रेत हुआ वे बबंटर का रूप धारण करके सदा दस्तो दिशाम में तोड़ता फिता था और शीत खाम का कलेश सहता था भूग प्यास से पीडित होता हुआ हादीव हादीव की बारंबार पकार लगाया रहता था किन्तो कहीं भी उसे शरण नहीं मिलती थी कुछ काल के पश्चात कुकरम को भी लोगों के मूँ से धंदुकारी के मरने का हाल मालम हुआ तब उसे अनाच समझकर उनने उसके लिए ग्याजी में शराद किया और तब से जिस तीथ में भी वे चले जाते वहाँ उसका शराद दवश्य करते थे इस प्रकार तीथों में भ्रह्मन करते हुए गुकर्ण जी एक दिन अपने गाम में आयो रात्री के समय दूसरों के दिष्टी से बच कर वे अपने घर के आंगन में सोने के लिए गए अपने भाई गुकर्ण को वहाँ सोया देखकर धुन्दुकारी ने आधी रात के समय उन्हें अपना महा भ्यंकर रूप दिखाया वे कभी भेडा, कभी हाथी, कभी भेंसा, कभी इंद्र, कभी अगनी का रूप धारण करता था अंत में पुणा मनिश के रूप में प्रगट हुआ, गुकर्ण जी बड़े ध्यर्यवान महात्मा थी उन्होंने उसकी विप्रीत वस्थाइन देखकर जानिया कि एक दुर्गती में पड़ा हुआ जीव है तब उन्होंने पुछा रहे भाई तो कौन है, रात्री के समय अध्यंत भ्यानक रूप में क्यों प्रगट हुआ है तरी ऐसी दिशा क्यों हुई है, हमें बता तो सही, तो प्रेत है, या पिशाज है, अध्वा कोई राक्षेश है उनके ऐसा पूछने पर मैं बारम बार उस सवर से रोधन करने लगा, उसे बोलने की शक्ती नहीं थी, इसलिए केवर संकेत मात्र किया तब गोकर्ण जीने अंजली में जल लेकर उसे अभ्यंतित करके दंदुकारी के उपर छिड़क दिया उस चल से सिचने पर उसका पाप ताप कुछ कम हुआ, तब मैं इस परकार कहने लगा, भीया, मैं तुम्हारा भाई धंदुकारी हूँ मैं अपने ही दोसे अपने ब्रहामनत्व का नाश किया है, मैं महानग्यान के चक्कर में लगा रहता था, आता मेरे पाप करमों की कोई घंती नहीं है, मैंने बहुत लोगों की हिंसा गेथी मैं भी इस्तियो दुरा तर्बा तर्बा कर मारा गया इसी से मैं प्रेतियोनी में पढ़कर दुद्दशा भोगरा हूँ अब देव अधिन करम फल का उदे हुआ है इसलिए मैं वाई उपी कर जीमत धार्न करता हूँ मेरे भाई तुम द्या के समुद्र हो अब किसी परकार जल्दी ही मेरा उधार करो धंदोकारे की बात संकर गुकरन बोले भाई ये तो बड़े अस्चरी की बात है मैंने तो तुमारे लिए ग्याजी में विधी पूरक मिंड़दान किया है फिर तुमारे मुक्ती कैसे नहीं हुई यदि ग्याज राज से भी मुक्ती ना हो तो यहां दूसरा तो कोई उपाई ही नहीं है प्रेट इसमें मुझे क्या करना चाहिए ये तुमी विश्तार पूरक बताओ तो प्रेट ने कहा भाई सेंकड़ो ग्याज राज करने से भी मेरी मुक्ती नहीं होगी इसके लिए अब तुम और ही कोई उपाई सोचो तो प्रेट की वाद संकर को करन को बड़ा विस्मी होगा मैं कहने लगी यदि सेंकड़ो ग्याज शिराज से तुमारे मुक्ती नहीं होगी तब तो तुमें इस प्रेट योनी में प्रेट योनी से छुड़ाना संबवी है अच्छा इस समें तो तुम अपने स्थान पर ही निर्वे होकर रहो तुमारे मुक्ती के लिए कोई दूसरा उपाई सोच कर उसी को काम मिलाऊंगा गोकरन जी की आग्या पाकर धंदोकारी अपने स्थान पर चला गया इदर गोकरन जी रात भर सोचते विचाते रहे किन्तू उनके उधार का कोई भी उपाई उन्हें नहीं सूचा स्वेरा होने पर उन्हें आया देखकर गाम के लोग बड़े प्रेम के साथ उन से मिलने के लिए आए तब गोकरने रात में जो घटना घटे तोई थी वह सब उन्हें कैस सुनाई उन्हें जो लोग विद्वान, योगनिष्ट, ग्यानी और ब्रह्मवादी थे उन्हें शास्त्र ग्रंथों को उलट पलट कर देखा किन्टों उन्हें धंदुकारे के उधार का कोई उपाई नहीं दिखाई दिया तब सब लोगों ने मिलकर यही निच्चे किया कि भगवान सूरी नाराएन उनकी मुक्ति के लिए जो उपाई बतावें वही करता चाहिए यह सुनकर दोकर ने भगवान सूरी की और देखकर कहा भगवन आप सारे जगत के शाक्षी हैं आपको नविश्कार है आप मुझे धंदुकारे की मुक्ति का साधन बताईए यह सुनकर सूरी देव ने दूसरे ही स्पस्ट वानी में कहा शिर्मत भागवच से मुक्ति हो सकती है तुम उसका सब्ता प्राइन करो भगवान सूरी का यह धंदुनी रूप वचन वहां सब लोगों ने सुना और सब ने यही बात कही यह तो बहुत सरल साधन है इसको यतन पुरक करना चाहिए गुकरन जी ऐसा ही निच्चे करकर कथा बांचने को तयार होगे उससे में वहां कथा सुनने के लिए आस पास के स्थानों और गाउं से लोगे कत्रे थोने लगे अपांग, अंधे, बुडे और मंद भाग्या प्रुश भी अपने कपापों का नाश करने के लिए वहां पर आपोचे इस परकार बहुत बड़ा समाज जुट गया जो देताओं को भी अश्चेरे में डालने वाला था जिसमें गुकरन दी व्यास कद्दी पर बैठकर कथा बांचने लगे उसमें वे परेत भी वहां आया और इधर उधर बैठने के लिए स्थान ढूनने लगा इतने में ही उसकी द्रिष्टी एक साथ गांट वाले उचे बास पर पड़ी उसी के नीचे वाले छेद में गुस कर वे कथा सुनने के लिए बैठा वाई उरुप होने के कारण में बाहर कहीं बैठ नहीं सिकता था इसलिए बास में ही गुस गया था गुकर्ण जी ने एक वैशन ब्रामन को परधान श्रोता बनाकर पहले सकंद से ही इस बस्तवानी में कथा सुनानी अरंब की साइकाल में जब कथा बंद होने लगी तब एक विचित्र घटना घटी तुई सब शुरताओं के देखते देखते तर तर शब्द करते ही मास की एक गांट फट गे दूसरे दिन शाम को दूसरी गांट फटी तीसरे दिन भी उसी समय तीसरी गांट फट गई इसी परकार साथ दिनों में उस बंक की साथों गांटों को फोड़ कर धुन्दुकारी ने बारों सकंदों के श्रवन से निश्पाप होकर प्रेत युनी का त्या कर दिया और देवी रूप धारंग करके वे सब के सामने प्रगट हो गया उसका मेग के समान जाम रन्थास शीर पर पितामबर शुबा पा रहा था गले में तुल्सी की माना उसकी शुबा बढ़ा रही थी मस्तक पर मुकट और कानों में दिवे कुंडल जल्मला रही थे उसने तरंट अपने भाई गोकरण को पर नाम किया और कहा भाई तुमने कृपा करके मुझे प्रेत योनी के क्लिषों से मुक्त कर दिया प्रेत योनी की पीडा नस्ट करने वाली ये श्रीमत भागवत की कथा धृन्ने आये जिता भगवान श्रीकिश के परम धाम की प्राप्ति कराने वाला इसका सब्ता प्राइन भी धन्ने है सब्ता कथा सुनने के लिए बैठ जाने पर सारे पांग कामने लगते हैं उन्हें इस बात की चिंता होती है कि अब ये कथा शीग्री हम लोगों का अंद कर देगी जैसे आग, गेली, सुखी, छोटी और बड़ी सबी तरह के लकडिया को जिरा डालती है उसी प्रकार ये सब्ता, श्रवन, मन, वानी और क्रिया द्वारा कि ये हुए इच्चा या अनिच्चा से होने वाले बड़े छोटे सबी तरह के पापों को भसम कर देता है विद्वानों ने देवताओं की सवा में कहा है कि इस भारत वर्ष में जो पुरुष श्री मत भागवत की कथा नहीं सुनते हैं, उनका जनम व्यर्थी है यदि भागवत शास्तर की कथा सुनने को ना मिली तो मो पूरा कुपालन करके रिस्ट पुस्टर बलवान बनाए हुए इस अनिच्ची से क्या लाब हुआ जिसमें हडियां ही खंबे हैं जो नस नाड़ी रूप रसियों से बंदा हुआ है जिसके उपर मासर रक्त का लेप उसे चमड़े से मड़ दिया गया है जिसके भीतर से द्रुगंद आती रहती है जो मनमुत्र का पात्र ही है विद्धावस्ता और शोक के कारण जो परिनाम में डुख में जान पड़ता है जिसमें रोगों का निमास है जो सदा किसी कामना से आतुर रहता है जिसका पेट कभी नहीं भरता जिसको सदा धारन किये रहना कठिन है तथा जो अनेक दोशों से भरा हुआ और शन भंगुर है वही ये शीर कहलाता है अंत में इसकी तीन ही गतिया होती है यदि मृत्यू के पस्चात इसे गाड़ दिया जाए तो इसमें कीडे पड़ जाती है कोई पशू खा जाए तो ये विश्टा बन जाता है और यदि अगणी में जिला दिया जाए तो ये द्राख का धेर हो जाता है ऐसी दिशा में भी मनुश्य इस अस्थिर पर श्रीर से स्थाई फाल देने वाला करम क्यों नहीं कर लेता प्राथा काल जो अनपकाया जाता है वे शाम होने तक बिगड जाता फिर उसी के राश से पूस्ट हुए इस शीर से निद्यता क्या है इस लोक में श्रीवत भागवत का सब्ता सुनने से अपने निकठी बगवान की प्राप्ती हो जाती है अधर सब बरकार के दोशों के निवरिती के लिए एक मात्र यही सादन है जहां कथा श्रवन करने से जड़ एम सुखे बांस की गांटे भड सकती है वही यदा हिद्दे की गांटे खुल जाए तो इसमें क्या आज चारी है जो भागवत की कथा सुनने से वन्चित है जो लोग जल में बुदबदों और जीवों में मच्छों के समान केवल मारने के लिए पैदा हुए है 17 रवन करने पर हिद्दे की अग्यान में गांट खुल जाती है इस सारे संदे नस्ट हो जाती है और बंदन के हिट गूद समस्त करम शीन हो जाती है ये भागवत कथा एक महान पुन्य तीर थे ये संसार रुपी कीचर के लेब को दो ढालने में अध्यन्त पटू है विद्वान प्रशो का मत है कि जब ये कथा तीर चित में स्थिर हो जाए तो मनुश्य की मुक्ति निश्चिती है धंदो कारे की इस परकार की बाते कही रहा था कि उसे लेने के लिए आगाज से एक विमान उत्रा उससे चारों और मंडला कार परकाश पुंज फैल रहा था उसे भगवान जी के बेकुन ठवासी पार्शत भी राजमान थे धंदो कारे सब लोगों के देखते देखते उस विमान पर जा बैठा उसमें आए हूँ श्री विश्नु पार्शतों को देखकर गुकर ने उनसे इस परकार पूछा भगवान के परिकरो ये तो बहुत से शुद्ध अंता करन वाली मेरे कथा के शुरोता बैठे हुए हैं आप लोग एक ही साथ इनके लिए भी विमान क्यों नहीं लाए देखने में आता है सब इस समान डूप से यहां कथा शुरों की है फिर फाल में क्यों इस परकार का बैठ हुआ ये बताने की किर्पा कीजिए तो भगवान जी के पार्शत बुले को करन जी इसके कथा शुरों में बैद होने से ही फलों में भी बैद होता है यद पी शुरों सब लोगों नहीं किया है किन्तो इसके जैसा मनन किसी नहीं किया है इसलिए फल में बैद हुआ है पुना कथा शुरों करने पर ये फल बैद भी दूर हो जाएगा पिरे इतनी साथ रात पुवास करके कथा श्रमन किया है हते उसने स्थेर्चित से भड़ी भाती मनना दे किया है जो ग्यान द्रेड नहीं होता वे वियर्थ हो जाता है इसी प्रकार ध्यानना देने से श्रमन संदेशी मंत्र और चंचल चित होने से जब निश्वल हो जाता है वैश्नव पुर्षो से रहित देश कुपात्र ब्रामन से कराया हुआ अश्राद अशोत्रिय को दिया हुआ दान और सदाचार हीन कुल भी नस्ती सदाच समझना चाहिए गुरू के वच्णों में विश्वाश हो अपने में दिनता की भावना बनी रहे मन के दोशों को काबू में रखा जाए और कथा में द्रिड निश्टा बनी रहे इन सब बातों का यदि पालन किया जाए तो अवच्छी कथा श्रवन का पूरा पूरा फ़ल मिलता है पुना कथा श्रवन करके हैं के पश्चाथ इन सब लोगों का बेकुंट में निवास निश्ची थे गुकर जी तुम तो स्यम भगवान श्रीकिष्ण ही वो लोग परदान करेंगे ऐसा के करवे साथ पार्षद भगवान जी के नमका कीतन करते भी बेकुंट दाम में चलेगी इसके बाद गुकर ने पुना श्रवन मास में कथा बाची उसमें सब लोगों ने साथ दिनों तक अपवास करके कथा श्रवन किया नारज जी कथा की समापती होने पर वहां जो कुछ हुआ उसे सुनिये उसमें बहुत से विमानों के साथ लिए भक्तों सही भगवान उस थान पर प्रगट हो गई चारों और से जेजे काल और नमशकार के शब्द बारंबार सुनाई देने लगे भगवान जी ने परसन्न होकर वहां स्यम ही अपने पांजने नमक शंक को बजाया तथा गुकर्न को चाती से लगाकर उन्हें अपने समान ही बना लिया उनके सिवा और भी जितने शुनता थे उन सब की शिरीहरी ने एक शंक में अपना सारुप्पे दे दिया वे सभी मेक के समान शामरन, पितांबरधारी तथा किरीट और कुंडलों से शोबित होगे उस गाम में कुत्टे और चंडाल आदी जितने भी जीव थे उन सब को गुकर्न की दिया से भगवान जीने विमान पर बिठा लिया और वेकुंठ दाम में भेज दिया जहां योगी पुरुष जाया करते हैं तद पश्चाद भगवान गुपाल कथा शिर्वन से परसन नहो कर गुकर्न को साथ लेकर गुप वलब गोल अगधाम को पधारे जैसे पूर काल में समस्त अध्यावासी भवान शीर राम चंडर जी के साथ साके धाम में गे थे उसी परकार भवान शिर्किस ने उस गाउं के सब मनुश्यों को योग्यों के लिए भी दुरलब गोल अगधाम में पहुचा दिया जहां सूरी चंडरमा और सिद पुर्शो की भी कभी पहुँच नहीं होती उसी लोग के महां के सब प्रानी केवल शिर्मत भागवत की कथा सुनने से चले गे नारा जी शिर्मत भागवत की कथा में सब्ताई एक्ष से जिस अजल फल्ट संदाए का संचे होता है उसका इस समय हम आप से क्या वर्दन करें जिन्होंने कुकर्ण जी कथा का एक अक्षर भी अपने करन पुटो के द्वरा पान किया में फिर माता के गर्द में नहीं आई हवाँ बीकर पत्ते चवाकर और शीर को सुखा कर धीर काल तक कठोर तपस्या करने से तथा योग अभ्यास करने से भी मनुश्य उस गति को नहीं प्राप्त होते जिससे वे सब्ता कथा के शिर्वन से पा लेते हैं मनीश्वर शंडिल्य चित्र कूट में रहकर ब्रह्मान अंद में निमगन होकर इस पित्र इतिहास का सदा पाठ किया करते थे ये उपाख्यान परब पित्रहे एक बर शिर्वन करने पर भी सावरी पाप राशी को भसम कर देता है यदि श्राद में इसका पाठ किया जाए तो इससे पित्रों को पूंत रिपती होती है और प्रति दिन इसका पाठ करने से मनुश्य को मुक्ष पराप्त हो जाता है